भारिप बहुजन महासंघ के संस्थापक तथा वंचित बहुजन आघाड़ी के प्रणेता एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर आज नागपुर के हाईकोर्ट में नजर आए। मुंबई हाईकोर्ट के नागपुर बेंच में उन्होंने अकोला शहर से संबंधित एक याचिका दायर की है। प्रकाश अंबेडकर ने याचिका में अकोला के महानगर पालिका को प्रतिवादी बनाया है। उनका दावा है कि अकोला के महानगर पालिका ने जनता पर बेइंतहा टैक्सेस लगाए हैं। इस संदर्भ में उन्होंने आज इस विषय पर हाईकोर्ट में अपना पक्ष रखा। एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर विगत दो दिनों से नागपुर में है। भारिप बहुजन महासंघ के नेता राजू लोखंडे के यहाँ आयोजित एक समारोह में वे शामिल होने वाले हैं। इस बीच खबर आई है कि गठबंधन के संदर्भ में 9 फरवरी को कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी से वे मिलने वाले हैं, लेकिन भारिप बहुजन महासंघ के सूत्रों ने इस खबर का खंडन किया है। आपको बता दें कि एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर के भाई आनंदराज अंबेडकर कल नागपुर में थे। उन्होंने अपनी पत्रकार वार्ता में यह स्पष्ट किया कि प्रकाश अंबेडकर अकोला से ही लोकसभा का चुनाव लड़ेंगे।
नेमके बाळासाहेब आंबेडकर अ, कुठून लढणार आहेत? अ, चर्चा सुरू आहे की सोलापूर, नागपूर की मग अ- अकोला?
नाही, बाळासाहेब आंबेडकर अकोला हा त्यांचा पारंपरिक मतदारसंघ आहे आणि तिथून लढ लढणार याबद्दल प्रश्न नाही.
एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर की नागपुर या सोलापुर से चुनाव लड़ने की चर्चा थी, मगर उन्होंने इस खबर को खारिज कर दिया। इस बीच आज जिस तरह से एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर ने अकोला से संबंधित मुद्दा उठाया, उससे भी ये बात साफ नजर आती है कि वे अकोला से ही चुनाव लड़ेंगे। लेकिन कांग्रेस से गठबंधन के बारे में उनका रुख स्पष्ट है। बारह से कम जगह पर समझौता नहीं होगा, ये उन्होंने स्पष्ट कर दिया है। वहीं कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अशोक चौहान का कहना है कि उन्होंने पांच बार एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर से मुलाकात की, लेकिन बात नहीं बन रही। सांप्रदायिक ताकतों को हराने के लिए एडवोकेट प्रकाश अंबेडकर ने कांग्रेस से गठबंधन करना चाहिए, ये बात भी उन्होंने कही।